Hello students, आज हम समांतर श्रेणी के n पदों के योगफल के बारे में स्टडी करेंगे। चलते हैं, देखिए समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल किस प्रकार ज्ञात किया जाता है। इससे पहले वीडियो में आपने पढ़ा था कि समांतर श्रेणी का व्यापक पद यानी nवां पद कैसे ज्ञात करते हैं और अंत से कोई पद कैसे ज्ञात करते हैं। अब हम उन पदों का योगफल बताएंगे कि कोई श्रेणी हमें ज्ञात हो, उसमें मान लिया पहला पद भी पता हो, दूसरा भी पता हो, तीसरा भी पता हो, और इस प्रकार चलते हुए n पदों का योगफल हमें बताना हो। मान लिया एक के बाद तीन हो, तीन के बाद पांच हो, इस तरह कोई श्रेणी दे दी जाए और ये कहता है कि इसके n पदों का योगफल ज्ञात करना के लिए हमें क्या करना होगा। तो पहले हमें सूत्र याद रखें, S n sum of nth term equal to a n by two two a plus n minus one into d. S n equal to n upon two bracket में two a plus n minus one into d. यहाँ भी सब चीज वही है, ए प्रथम पद है, डी सार्वांतर है और एन पदों की संख्या है कि कितने पद हमें श्रेणी में दिए गए हैं या कितना का हमें योगफल ज्ञात करना है। इसी फॉर्मूले को दूसरे फॉर्मूले में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए फॉर्मूला हमने बना रखा है S n equal to n upon two two a plus n minus one into d. अगर हमें श्रेणी ज्ञात ना हो, उसमें ए ज्ञात हो, पदों की संख्या एन ज्ञात हो और अंतिम पद एल ज्ञात हो, तो देखिए कैसे करते हैं। अंतिम पद लास्ट टर्म, देखिए इसी फॉर्मूले को चेंज करेंगे हम हम लिखेंगे S n equal to n by two. अगर हम इस टू ए को तोड़ दें, a plus a, two a को कन्वर्ट कर दें हम ए प्लस ए, यानी कि हम ए प्लस ए करेंगे तो टू ए आएगा। तो हमने इसको टू ए को लिख दिया ए प्लस ए और बाकी ऐसे लिख दिया फॉर्मूला।
अब देखिए ये फॉर्मूला तुमने पढ़ा है यहां से यहां तक, इसको हमने L कहा है या ए एन कहा है। ये था व्यापक formula a plus n minus one into d. अगर हमें श्रेणी का अंतिम पद ज्ञात हो L, तो हम क्या कहेंगे, प्रथम पद तो ए लिख दिया यहाँ, और ये पूरा पूरा कन्वर्ट हो गया हमारे पास अब L में, L कह दें या ए एन कह दें, nth term. तो फॉर्मूला बन जाता है S n equal to n by two a plus l. तो हमें यहाँ दो फॉर्मूला रखने हैं। अगर श्रेणी ज्ञात है तो S n equal to n by two bracket में two a plus n minus one into d. अगर हमें श्रेणी का प्रथम पद ज्ञात हो, अंतिम पद ज्ञात हो और पदों की संख्या ज्ञात हो तो S n equal to n by two a plus l. चलिए अब देखते हैं इन पर क्वेश्चन किस तरह से सोल्व करते हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि एक श्रेणी दी गई है हमें ये टू सेवन ट्वेल्व और दस पदों तक। इसका मतलब यह है कि हमने तीन पद लिखे हैं अभी, एक दो तीन। अगर हम ऐसे दस के दस पद लिख दें और फिर कह दें इनका टोटल बताओ क्या होगा। अगर हम दो पद का पूछते हैं तो दो और सात नौ, तीन का पूछते हैं तो नौ प्लस बारह इक्कीस। तो ऐसे हम पहले इनको बढ़ते क्रम में जितना अंतर दिया गया है दो और पाँच सात, सात पाँच बारह, यानी पाँच पाँच बढ़ाते हुए चले जाएं और पूरे दस पद लिख लें और उसके बाद कहते हैं इनका योग बताओ। तो ये कैसे करेंगे? सबसे पहले जब देखते हैं वैल्यू, प्रथम पद क्या है, ए बराबर दो, सार्वांतर डी बराबर दूसरा पद माइनस पहला पद, यानी second term minus first term, तो seven minus two equal to five. कितने पदों तक निकालना है, एन इक्वल टू टेन, जो पदों की संख्या है वो दस है, तो हमें एस टेन फाइंड करना है, दस पदों का योग। फॉर्मूला बताया था अभी, S n equal to n upon two, two a plus n minus one into d. N कितने हैं दस, तो दस बटे दो, टू इंटू ए, ए की वैल्यू टू है, प्लस दस माइनस एक, और डी की वैल्यू थी फाइव, तो दस का आधा करोगे पाँच, दो दूनी चार, दस में से गया नौ, नौ गुना पाँच, तो चार प्लस नौ पंजे पैंतालीस, जब पैंतालीस को चार में जोड़ोगे तो उनचास हो जाएगा, और उनचास गुना पाँच में कर दें, पाँच नौ पैंतालीस, चार पाँच चौक बीस, चार चौबीस, तो दो सौ पैंतालीस यानी टू फोर्टी फाइव इन पदों का योगफल होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसने लिखा है कि thirty four plus thirty two plus thirty, और चलते चलते जो लास्ट की टर्म लिखी है वो लिखी है टेन। तो हम देख रहे हैं कि जब फर्स्ट टर्म थर्टी फोर है और जो लास्ट टर्म गिवन है वो टेन है, तो इसका मतलब ये घटती हुई जा रही है। जब टर्म्स घटती हुई जा रही हैं तो इसका मतलब इसका जो सार्वांतर होगा वो नेगेटिव होगा। तो यहाँ प्रथम पद चौंतीस, ए बराबर चौंतीस, सार्वांतर वो फॉर्मूला है, सार्वांतर d equal to second term minus first term, दूसरा पद माइनस पहला पद यानी प्रथम पद। दूसरा पद है बत्तीस और पहला पद है चौंतीस। छोटी संख्या बड़ी संख्या घटा रहे हो तो इसलिए नेगेटिव और डिफरेंस संख्या टू। और ये जो लास्ट में दिया है ये nth term है व्यापक रूप में, तो a n equal to ten. A n का फॉर्मूला तो बताया था a plus n minus one into d, ten की वैल्यू रख देंगे। ए की वैल्यू कितने थर्टी फोर, हमें एन नहीं पता कितने टर्म्स हैं तो एन फाइंड करेंगे, एन माइनस वन, डी की वैल्यू है माइनस टू, तो ये होगा थर्टी फोर प्लस, और ये प्लस है ये माइनस है तो माइनस के टू एन और minus minus plus two equal to ten. Thirty four plus two thirty six minus two n equal to ten. देखिए thirty six minus ten equal to two n, और ये हो गया डिफरेंस ट्वेंटी सिक्स और twenty six upon two n equal to thirteen. N की वैल्यू थर्टीन आ गई।
अब हमारे पास जब एन थर्टीन है तो इसका सम निकालना है। Formula S n equal to, देखिए यहाँ दूसरा फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं हम, n upon two a plus a n, n की वैल्यू थर्टीन, ए की वैल्यू थर्टी फोर और ए एन की वैल्यू थी हमारे पास ten. Thirty four plus ten forty four, इसे कट करना है ट्वेंटी टू, तो थर्टीन इंटू ट्वेंटी टू, तेरह दून छब्बीस दो, तेरह दून छब्बीस और दो अट्ठाईस, two eighty six. S thirteen ये हमारे पास टू हंड्रेड एट्टी सिक्स आया। अगर हम अपने पहले फॉर्मूले से क्वेश्चन करते हैं, n upon two two a plus n minus one into d, n देखिए थर्टीन है, ये जो ए की वैल्यू थर्टी फोर है, n thirteen minus one into d, अब डी कितनी वैल्यू आई थी यहाँ देखें, डी की वैल्यू थी माइनस टू, यहाँ निकाला था डी, डी की value minus two, thirteen upon two, thirty four की टू से मल्टीप्लाई करें सिक्सटी एट और thirteen minus one twelve into minus two, thirteen upon two sixty eight plus minus minus twenty four, eight minus four four, six minus two four, इसे ट्वेंटी टू टाइम्स कैंसिल, तो थर्टीन इंटू ट्वेंटी टू। देखिए पहले मेथड से भी इसका answer two hundred eighty six है और सेकंड मेथड से भी इसका answer two hundred eighty six है। तो कोई सा ही मेथड अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कैलकुलेशन कम हो जाती है, इसमें कैलकुलेशन थोड़ी सी ज़्यादा होती है। हमने फॉर्मूला बता ही दिया कि ए एन का मतलब ही a plus n minus one into d है, जो इसमें ऐड करने के बाद बन जाता है two a plus n minus one into d. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है।
इसका सॉल्यूशन देखें। यदि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम सात पदों का योग, प्रथम सात पदों का योग, वहां प्रथम सात पद नहीं है, प्रथम सात पदों का योग है, यानी हम सात संख्या लिखते हैं, उनको टोटल करते हैं तो उनतालीस आता है। और प्रथम सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है, तो इसके प्रथम एन पदों का योग, प्रथम एन पदों का योग ये हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ भी हमें अननोन है, ना तो प्रथम पद पता ना एन पता, एन तो पता है ना हमें डी पता है, तो दोनों चीज अज्ञात हैं। देखिए प्रथम पद को ए मान लिया और सार्वांतर को डी, तो समांतर श्रेणी के प्रथम सात पदों का योग, इसका मतलब है एस सेवन, यह फोर्टी नाइन, प्रथम सात पदों का योग उनचास है तो ये फोर्टी नाइन है, तो एन की वैल्यू है सेवन। यहाँ फॉर्मूला याद रखें, S N equal to N by two, two A plus N minus one into D. इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। जब ये एन है, यहाँ सेवन दिया गया तो seven by two, two A plus N minus one, N की वैल्यू सेवन है तो seven minus one into D equal to forty nine. देखिए two A plus seven minus one six D, यहाँ जो टू डिवाइड में था अपोजिट जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर्टी नाइन इंटू टू, और सेवन मल्टीप्लाई में था ये जाकर डिवाइड में आ जाएगा अपॉन सेवन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो two A plus six D equal to fourteen, equation number one. ये जो एन पदों का योगफल का फॉर्मूला है, इसमें हमने एन के स्थान पर सेवन रख दिया, तो एस सेवन और सेवन पदों का योगफल था हमारे पास फोर्टी नाइन उनचास, उसको इसके बराबर रख दिया तो एक समीकरण बन गई। इसी प्रकार दूसरी समीकरण देखेंगे कि प्रथम सत्रह पदों का योग टू एट्टी नाइन है। ये जो सेवनटीन टर्म्स हैं इनका टोटल है टू हंड्रेड एट्टी नाइन। तो उसी फॉर्मूले में N by two, two A plus N minus one into D बराबर टू हंड्रेड एट्टी नाइन। तो टू ए प्लस सत्रह में से एक घटाओगे तो सोलह बचेंगे, सोलह डी बराबर टू एट्टी नाइन, ये टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा और सेवनटीन डिवाइड में, सेवनटीन सेवनटीन जा टू हंड्रेड एट्टी नाइन, इसको कैंसिल कर देंगे और सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ये इक्वेशन नंबर टू। हम ये देख रहे हैं कि फर्स्ट इक्वेशन में और सेकंड इक्वेशन में दोनों में ए के कोएफिशिएंट सेम है, two a and two a, और सिक्सटीन डी यहाँ है, यहाँ सिक्स डी है, तो यहाँ ज़्यादा है यहाँ कम है, तो समीकरण टू में से समीकरण फर्स्ट को लेस करेंगे। यह two a plus sixteen d equal to thirty four, यह two a plus six d equal to fourteen. Subtract करने पर साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस माइनस और ये भी माइनस, ये cancel, ten d equal to twenty और d equal to twenty upon ten, d equal to two. अब d की वैल्यू समीकरण फर्स्ट में रख दें। जब d का मान समीकरण एक में रखेंगे तो टू ए प्लस सिक्स और d की value two equal to fourteen, six two या ट्वेल्व हो जाएगा two a equal to fourteen minus twelve, two a equal to two and a equal to two upon two, a equal to one. अब हमारे पास a की वैल्यू भी है और d की वैल्यू भी है। हमें फाइंड करना है nवा पद, सॉरी n पदों का योगफल ज्ञात करना है। देखिए n पदों का योगफल ज्ञात करने के लिए S n equal to n by two two a plus n minus one into d, इस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। यहाँ हमारे पास a भी ज्ञात है जो हमने फाइंड किया अभी, a equal to one, और d भी हमने फाइंड कर रखा है d equal to two, n by two, क्योंकि प्रथम n पदों का योगफल ज्ञात करना है। A की वैल्यू वन रखें तो two into one plus n minus one और d की वैल्यू टू इंटू टू, n by two, two one जा टू प्लस टू की मल्टीप्लाई करेंगे टू एन और टू वन जा टू माइनस के होगी, तो प्लस टू से minus two cancel, S n equal to n by two into two n, n two से टू कैंसिल, एन की मल्टीप्लाई एन से करेंगे तो ये आ जाता है S n equal to n square. यहाँ तो इसे फाइंड करवाया है, कभी कभी इसको लिख देते हैं सिद्ध कीजिए, प्रूव that कि S n equal to n square, तो वहां हमें प्रूफ करना पड़ता है। आंसर ये आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका ध्यान से प्रैक्टिस करें। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि जीरो से पचास के बीच, जब ये वर्ड लिखा गया जीरो से पचास के बीच, ना तो जीरो को लेना और ना पचास को लेना, इनके बीच की संख्या लेनी है बस, यानी जो जीरो से बड़ी हो और पचास से छोटी हो, जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं, विषम संख्याएं वो होती हैं जो दो से नहीं कटती, ओड नंबर, जो नंबर टू से डिविजिबल नहीं होते उसे हम ओड नंबर कहते हैं, विषम संख्या कहते हैं, का योग ज्ञात कीजिए। तो पहले तो हम जीरो तथा पचास के बीच विषम संख्याएं निम्न प्रकार हैं। अब देखिए कौन कौन सी संख्याएं हैं वो, जीरो से बड़ी एक, फिर तीन, पाँच, सात, इस तरह चलते चले जाएंगे, और पचास से छोटी क्या है उनचास। तो ये सभी संख्याएं विषम है। जब ये विषम संख्याएं दी गई हैं तो अब हमें इनका योगफल ज्ञात करना है कि कौन कौन सी इतनी संख्याएं हैं, उनका योगफल कितना होगा। तो यहाँ जो पहला पद है ए बराबर एक और डी सार्वांतर दूसरा पद माइनस पहला पद, तो तीन माइनस एक बराबर दो। और ये जो व्यापक रूप में हम निकालते थे formula A n equal to, तो यहाँ ए एन है, ये लास्ट टर्म गिवन है, तो A n equal to forty nine. अब हमें ये नहीं पता कि ये कितनी टर्म्स हैं वन से लेकर फोर्टी नाइन तक, तो यहाँ हम पहले एन फाइंड करेंगे, देखिए a n equal to forty nine, formula है a plus n minus one into d equal to forty nine. A की value one plus n minus one, d की value two equal to forty nine, तो वन प्लस टू की मल्टीप्लाई करेंगे टू एन, टू वन जा two equal to forty nine, one minus two minus one, two n equal to forty nine plus one, ये फिफ्टी हो गए। और जब ये फिफ्टी हो गए तो n equal to fifty upon two, n equal to twenty five. N की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव। अब हमें इन पदों का योगफल निकालना है। S n equal to n upon two, two a plus n minus one into d. देखिए हमारे पास ए गिवन है, ए की वैल्यू पुट करेंगे, डी गिवन है टू, एन हमने फाइंड किया अभी ट्वेंटी फाइव, तो जहां जहां एन है वहां ट्वेंटी फाइव रख देंगे, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, यहाँ जाए ट्वेंटी फाइव माइनस वन, तो twenty five upon two, two one जा टू, ये लेस हो गया जाएगा twenty four into two, twenty five by two, two plus twenty four two जा फोर्टी एट, इनको ऐड करके फिफ्टी आ जाएगा, twenty five upon two into fifty, two से कैंसिल कर दें तो twenty five multiply by twenty five, जब इनकी प्रोडक्ट करेंगे तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ये आपके एन पदों का योगफल, यानी एन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव। तो जो जीरो से पचास के बीच की विषम संख्याएं हैं उनके मान जो हमने समीकरण बनाई थी उनका योगफल आएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो पदों का योग छह सौ पच्चीस। समझ में आ गया होगा सबकी। हैप्पी लर्निंग, टेक केयर, मिलते हैं।